डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अनदर फिनोमिना की जो रिलेटेड टू कॉइल्स होता है, that is known as the mutual induction. बेटा इसमें सबसे पहले हम म्यूचुअल इंडक्शन की डेफिनेशन पढ़ेंगे बेटा जी, फिर हम कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस या mutual inductance of two coils के लिए एक्सप्रेशन देखेंगे, उसे डिफाइन करेंगे बेटा जी, और फिर उसकी एसआई यूनिट्स, और लास्ट में जो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन है किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है वो भी डिस्कस करेंगे बेटा जी। सो स्टार्ट करते हैं बेटा from the definition of mutual induction बेटा जी। तो देखें बेटा जी, म्यूचुअल इंडक्शन क्या होता है। It is the property of two coils. जरा ध्यान रखें बेटा, ये दो कॉइल होंगी तभी हम म्यूचुअल इंडक्शन की बात करेंगे। सबसे पहले तो यही ध्यान देना बेटा। So it is the property of two coils by virtue of which each opposes any change in the strength of current flowing through the other by developing an opposing EMF. ठीक है बेटा जी, ये चीज ध्यान देनी है आपने। इसी को अगर सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करें तो बेटा दो कॉयल होंगी, अगर एक कॉयल में करंट चेंज हो रहा है, चाहे वो बढ़े चाहे वो घटे, तो क्या होगा, उसकी नियर बाई जो कॉयल होगी उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होगा जो चेंज इन करंट को जो फर्स्ट कॉयल में हो रहा है उसको क्या करेगा बेटा, अपोज करेगा। सिंपल सी बात ध्यान देनी है बस, ठीक है। बट इससे पहले हमने जो सेल्फ इंडक्शन पे वीडियो बनाई थी मैंने, उसमें आपने देखा होगा एक सिंगल कॉयल होती थी, उसी एक ही कॉयल में जब करंट बढ़ता था तो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता था बेटा, जो उस इंक्रीज इन करंट को अपोज करता था। इन द सेम वे अगर करंट घटता था तो फिर एक ईएमएफ इंड्यूस होगा होता था जो उस डिक्रीज इन करंट को अपोज करता था बेटा जी। बट इसमें क्या होगा, दो डिफरेंट कॉइल्स होंगी, ठीक है बेटा जी। आप इसको एक डायग्राम की हेल्प से मैं समझा सकता हूं इसे, उससे भी देख सकते हैं। तो देखें बेटा जी, मैंने यहाँ एक डायग्राम बनाया है जिसमें दो कॉइल्स लिए हैं बेटा। फर्स्ट में मैंने एक बैटरी अटैच की है और एक की लगाई है बेटा, और सेकंड में सिर्फ गैल्वेनोमीटर लगाया है बेटा जी। तो अब इसको कैसे समझें, मान लीजिए मैंने की को प्लग इन कर दिया, ठीक है जी। जब की को प्लग इन किया तो करंट जो है that started flowing like this, करंट इधर से इधर फ्लो करने लगा बेटा। अब जब ये वाली अरेंजमेंट होती है, इसमें क्या होता है, current take some finite times to reach to its maximum value. तो बेटा उस समय में जितना टाइम वो मैक्सिमम वैल्यू तक पहुँचने में ले रहा है, उतने समय क्या हो रहा है बेटा, करंट जो है चेंज हो रहा है। ठीक है बेटा, मतलब चेंजिंग करंट है। अब यही तो हमने पढ़ा, change in strength of current. तो क्या होगा, इस change in strength of current को अपोज किया जाएगा by an EMF induced in this coil. और हमें पता है अगर ईएमएफ इंड्यूस्ड है या इंड्यूस्ड ईएमएफ है तो there will be induced current as well. ठीक है, तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा तो इंड्यूस्ड करंट भी होगा। ठीक है बेटा जी, कभी आप कंफ्यूज हो जाएँ कि डेफिनेशन में तो अपोजिंग ईएमएफ लिखा है और यहाँ डायग्राम में इंड्यूस्ड करंट लिखा है, क्योंकि मैं आपको लगभग हर वीडियो में बता चुका हूँ कि जैसे वोल्टेज और करंट होते हैं डीसी सर्किट में, इसी तरह से ही जब इंडक्शन फिनोमिना होता है तो उसमें क्या होता है, इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट की बात करते हैं बेटा, इन the same way. ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान देनी है। तो यहाँ पे देखो गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो करेगा, और बिल्कुल सबसे पहली जो वीडियो बनाई थी मैंने फैराडेज के एक्सपेरिमेंट्स पे, उसमें मैंने बताया था कि गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन शो करना मतलब induced current is there in this coil, clear. But उसकी डायरेक्शन क्या होगी, that will be opposite to the cell current बेटा। बस ये बात याद रखनी है। इन the same way जब मैं इसको क्या करता हूं, दोबारा प्लग आउट करता हूं, तो क्या होगा, अब बेटा करंट अपनी मैक्सिमम वैल्यू से मिनिमम पे आएगा, तो अब सेल करंट जो है डिक्रीज होगा। अब दोबारा फिर क्या होगा, फिर बेटा डिक्रीज होगा, तो सबसे पहली चीज direction of deflection of the galvanometer will be reverse. ठीक है बेटा जी, ये चीज ध्यान देनी है क्योंकि अब फ्लक्स कम हो रहा है। ठीक है, तो अब क्या होगा, डिफ्लेक्शन रिवर्स होगी, बट इसका डिफ्लेक्शन शो करना दोबारा फिर क्या बता रहा है हमें बेटा जी, there will be induced current. तो इस तरह से आपने इस चीज को समझना है। सो अब हम चलते हैं कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन पे बेटा। तो बेटा देखें, कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन या mutual inductance of two coils. ठीक है बेटा, इसको कैसे इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है, कैसे उसको डिफाइन करेंगे, बट उससे पहले हमें ये बातों का पता होना चाहिए। ठीक है बेटा, तो कहते हैं लेट मान लेते हैं हम आई जो है स्ट्रेंथ ऑफ करंट है in one coil at any instant. ठीक है बेटा, और at the same instant phi जो है that is the total amount of magnetic flux linked with all the turns of the neighbouring coil.
ये चीज जरा ध्यान दें। देखो बेटा, करंट वन कॉइल में देखना है और फ्लक्स नेबरिंग कॉइल से जो एसोसिएटेड है वो देखना है, ठीक है बेटा। जबकि इससे पहले कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन में क्या होता था, उसी कॉइल का ही फ्लक्स देखना होता था क्योंकि वहां पे सिंगल कॉइल होती थी बेटा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान देनी है। तो अब क्या पाया गया, it is found that phi is proportional to I. अब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाना है तो बेटा कोई ना कोई कांस्टेंट लगाना पड़ेगा। So phi is equal to M I. Clear है बेटा जी? तो ये जो एम है, this M is known as the coefficient of mutual induction या mutual inductance of two coils. अगर आप सिमिलैरिटी एस्टेब्लिश कर पा रहे हैं तो बेटा कुछ भी डिफरेंट नहीं है। हमने सेल्फ इंडक्शन में पढ़ा था phi is equal to L I, ठीक है। यहां पे म्यूचुअल इंडक्शन में क्या पढ़ रहे हैं हम, phi is equal to M I. Clear? ये चीज ध्यान देनी है बेटा। अब हम इनको डिफाइन करते हैं। देखो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन को डिफाइन करते हैं और उसके लिए बेटा दो डेफिनेशन है, दो अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं in the same way as we defined coefficient of self induction बेटा जी। तो बेटा जब डेफिनेशन करेंगे इसकी डिफाइन एम के लिए, तो बेटा सबसे पहली डेफिनेशन देखें, कहता है we know phi is equal to M I बेटा जी, ठीक है। वो कहता है कि if I is equal to one, अगर मैं मान लूं कि जो करंट है वो यूनिट करंट फ्लो कर रहा है, then जो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन हो जाएगा बेटा जी एम, वो किसके बराबर हो जाएगा, numerically equal to the magnetic flux. ठीक है बेटा, ये चीज ध्यान देनी है आपने। तो अब मैं इसको डिफाइन कर सकता हूं बड़ी आसानी से। तो देखें कैसे डिफाइन करेंगे। So coefficient of mutual induction और mutual inductance of two coils, मतलब M, that is numerically equal to the amount of magnetic flux linked with one coil when unit current flows through the neighboring coil. जैसा कि बेटा मैंने आपको समझाया था कि एक कॉइल में आपने करंट देखना है और दूसरे में फ्लक्स देखना है, सिंपल, ठीक है बेटा। बस वो कहता है कि जिस भी कॉइल में से, क्योंकि दो कॉइल की प्रॉपर्टी है, तो ये हमारे ऊपर है, हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमने एक्सपेरिमेंटल सेटअप कैसे किया है। हमने फर्स्ट कॉइल में से करंट फ्लो कराना है या सेकंड में से फ्लो कराना है बेटा, सीधी सी बात याद रखें, ठीक है। जिस भी कॉइल में से यूनिट करंट फ्लो करेगा तो उसके अपोजिट, मतलब दूसरी कॉइल से हम क्या देखेंगे, फ्लक्स देखेंगे कितना एसोसिएटेड है बेटा, सिंपल, ठीक है। तो जितना भी फ्लक्स होगा उसके बराबर क्या होगा आपका कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन या mutual inductance of two coils बेटा। अब चलते हैं अनदर डेफिनेशन ऑफ एम की तरफ।
सेकंड डेफिनेशन से पहले इसका मैथमेटिकल पार्ट देख लें बेटा। हमें पता होता है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है बेटा जी, वो क्या होता है? Minus rate of change of magnetic flux. आप चाहे फाई बी लिख लें या सिंपली फाई लिख लें बेटा, मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुका हूँ, कोई इश्यू नहीं है ऐसा, ठीक है, क्योंकि सिंबल है फाई अगर लिखेंगे तो कई बार कंफ्यूजन हो सकता है बस कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स है या मैग्नेटिक फ्लक्स है। तो अगर आप डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो you can write it as phi B, ठीक है बेटा। तो phi B stands for magnetic flux. तो अब बेटा हमें पता है कि जो ई होता है वो minus d phi by d t. अब फाई जो है वो क्या है, that is equal to M I. Clear है बेटा जी? तो ये है। अब एम जो है कोफिशिएंट है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है, तो ऑब्वियस है ये कांस्टेंट होगा, इसको बाहर ले आते हैं। So E is equal to minus M D I by D T. तो यहाँ से अगर मैं एम को डिफाइन करना चाहूँ या एम के लिए एक्सप्रेशन निकालना चाहूँ तो क्या हो जाएगा वो बेटा, minus E D I by D T. Clear है बेटा जी? क्योंकि इधर D I by D T multiply हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा बेटा। तो अब इसकी हेल्प से मैं इसको डिफाइन कर सकता हूं, ठीक है बेटा। वो कहता है कि अगर हम मान लें कि D I by D T क्या है, वन है, if D I by D T one मतलब rate of change of current जो है यूनिट है, then M क्या हो जाएगा बेटा जी, माइनस ऑफ ई के बराबर हो जाएगा, मतलब न्यूमेरिकली जो है इंड्यूस्ड ईएमएफ के बराबर हो जाएगा बेटा, coefficient of mutual inductance of two coils. तो इसको डिफाइन करता हूं बेटा मैं, मैथमेटिकल पार्ट तो समझा दिया मैंने आपको, अब देखो जरा कैसे होगा, इसको डिफाइन करते हैं। कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन या mutual inductance of two coils is equal to EMF induced in one coil. देखो जरा, एम जो है किसके बराबर है, that is equal to induced EMF, ठीक है बेटा। बट कब है ऐसा, when rate of change of current through the other coil is unity, मतलब जब D I by D T की वैल्यू क्या है बेटा, वन है। इस तरह से हमने इसको डिफाइन करना है बेटा जी। अब हम बात करते हैं इसकी एसआई यूनिट की और उसको हम डिफाइन करेंगे फिर बेटा। तो बेटा जी एसआई यूनिट जो है self inductance of two coils की, that is Henry, उसका सिंबल जो है that is capital H बेटा। अब डिफाइन कैसे करें, अगर हमसे कोई पूछ ले कि define SI unit of self inductance of two coils या कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन, तो बेटा कैसे करेंगे, देखो जरा। उसके लिए हमें क्या होता है बेटा, पता होता है जो एम है minus E upon D I by D T होता है।
क्लियर है बेटा? अब डेफिनेशन देनी है तो यहाँ पे माइनस लगाने की जरूरत नहीं है। क्लियर है बेटा? जब भी डिफाइन करना है ये चीज़ याद रखनी है। और वैसे भी हमें पता है माइनस साइन क्यों आता है, because of its opposing nature. तो वो कहता है कि अगर मैं ई, जो ई एम एफ है उसको वन वोल्ट मान लूँ तो बेटा जी ये वन हेनरी हो जाएगा। अगर ये वन वोल्ट हो जाए और जो करंट है किस रेट से चेंज हो, वन एम्पियर पर सेकंड की रेट से बेटा जी। ये चीज़ ध्यान देनी है, ठीक है। अब हम बड़ी आसानी से डिफाइन कर सकते हैं, तो देखें ज़रा कैसे डिफाइन करना है इसको। तो coefficient of mutual induction of two coils is said to be one henry when a current change at the rate of one ampere per second in one coil induces an EMF of one volt in the other coil। बेटा ये तो हमें पता है दो कॉइल की प्रॉपर्टी है ये, तो इसलिए अगर एक कॉइल में करंट इस रेट से चेंज हो वन एम्पियर पर सेकंड से, तो दूसरे में ईएमएफ इंड्यूस होना चाहिए वन वोल्ट। क्लियर है? जब ऐसा होगा तब कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन जो होगा या self inductance of two coils होगा, then it will be said to be one henry बेटा। तो जो अदर यूनिट्स हैं कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन की बेटा, तो वो है milli henry and micro henry बेटा। सो ये हमें रिलेशन पता होता है, one milli henry is equal to ten raise to power minus three henry and one micro henry जो होता है that is ten raise to minus six henry बेटा। ठीक है बेटा जी, ये चीज़ याद रखनी है। अब हम बात करते हैं जो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन है वो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है बेटा जी। तो बेटा जी जो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन है वो तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है बेटा। सबसे पहला जो है that is geometry of coils. इसमें कई सारे फैक्टर हैं बेटा ज्योमेट्री ऑफ कॉइल्स में, जैसे कॉइल्स का साइज क्या है, शेप कैसी है, रेक्टेंगुलर है या सर्कुलर है या कैसी है बेटा, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, और nature of material on which two coils are wound. कई बार क्या होता है हम कॉइल्स के अंदर जो है एक अलग मेटल का मटेरियल इंसर्ट कर देते हैं ताकि उसके मैग्नेटिज्म को मल्टीप्लाई किया जा सके, कई गुना बढ़ाया जा सके बेटा, ठीक है। तो सेंट्रल कोर मटेरियल कौन सा लिया गया है उस पर भी डिपेंड करता है। और तीस सेकंड जो फैक्टर है बेटा that is distance between two coils, जो दोनों जो कॉइल है उनके बीच का डिस्टेंस कितना है। और थर्ड वन जो है और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है that is relative placement of two coils. अब प्लेसमेंट ऑफ टू कॉइल्स का मतलब क्या, ओरिएंटेशन, मतलब वो आपस में किस तरह से रखी गई हैं उनमें, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये भी हो सकता है इस तरह से ही रखी गई हैं, या तो ये हो सकता है, मैं पॉसिबल अरेंजमेंट बता रहा हूं, ठीक है बेटा, दो दो कॉइल्स की, एक ये हो सकती है और ये भी हो सकता है, एक कॉइल ये है और दूसरी कोएक्सियल बना दी जाए, ठीक है, we have two coaxial coils, ठीक है बेटा जी, ये दूसरी अरेंजमेंट हो सकती है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है जी, कॉइल्स को ऐसे रख दिया जाए, तो अलग-अलग तरह की अरेंजमेंट हो सकती है। सो ये चीज़ ध्यान देनी है बेटा आपने। So this is all which I wanted to discuss in this video बेटा। टेक केयर, पढ़ते रहें।